तो आज हम बनाते हैं patato bombs. बम्स सुनकर आप भी हैरान रहे होंगे ना, ये क्या बनने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए। मैं यहाँ पर कढ़ाई में ले रही हूँ थोड़ा सा तेल और इसमें हम डाल देंगे एक टेबलस्पून के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट। मैं यहाँ पर दो से तीन आलू बॉईल करके रखी थी, इसे भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से स्मैश कर लेंगे। अब हम इसमें डालते हैं स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, सारे स्पाइसेस को हम इसमें ऐड कर लेते हैं। मैं यहाँ पर किचन किंग मसाला, थोड़ा सा गार्लिक चटनी भी ले रही हूँ, इसे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा रहता है। ज़्यादा स्पाइसेस हम इसमें ऐड नहीं करने वाले हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है दोस्तों, हर कोई बना सकता है पर टेस्टी उतना ही बनता है। अब हम इसमें डालते हैं मसालों का किंग यानी कि मैगी मैजिक मसाला। मैजिक मसाला डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हमारा स्टफिंग बिल्कुल रेडी है। इसे हम एक प्लेट में निकाल कर ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं। मैं यहाँ पर एक स्लरी बना रही हूँ, एक टेबलस्पून मैदा, एक टेबलस्पून कॉर्नस्टार्च के साथ थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। उसके बाद हम स्पून के मदद से कुछ इसी शेप में आलू को लेंगे और इसे हम आप अपनी मनपसंद की कोई भी शेप दे सकते हो। मैं यहाँ पर ओवल शेप दे रही हूँ और इसे हम अच्छे से स्लरी में डिप कर लेते हैं, जिससे कि स्लरी अच्छे से कोटेड हो जाए। उसके बाद ही हम लेंगे यहाँ पर बॉईल किया हुआ चाउमीन, यानी कि बॉईल किया हुआ नूडल्स, और इस पटाटो को हम स्लरी में डुबाने के बाद ही इसे हम इस तरीके से नूडल्स के साथ रैप कर लेते हैं। बहुत अच्छे से हम इसे रैप करेंगे जिससे कि ये अच्छे से कवर हो जाए। जब हम इसे रैप करेंगे ना और जब हम इसे फ्राई करेंगे ना, ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से मसालों का आलू का जो फ्लेवर आता है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। हमने कुछ इस तरीके से इसे रैप कर दिए हैं। इस तरीके से ही सारे नूडल्स का हम रैप करके रख लेते हैं। यहाँ पर हमारे सारे नूडल्स रैप बनकर रेडी हो चुके हैं। अगर आपको लाइटिंग के इश्यू हो रहे हैं ना, जब मैं ये बना रही थी ना तब पावर कट हो गया था, इसीलिए थोड़ा सा लाइटिंग की इश्यू आ रही है। अब हम गर्मा गर्म तेल में इसे आराम आराम से फ्राई कर लेते हैं जब तक ये गोल्डन क्रिस्पी ना बन जाए। यहाँ पर हमारा एक साइड गोल्डन क्रिस्पी बनना शुरू हो चुका है। अब हम दूसरी साइड भी इसे पलट लेते हैं। लग रहा है ना बिल्कुल बम जब मुंह में जाएगा ना, इतना ज़्यादा अच्छा फ्लेवरों का ब्लास्ट होगा ना, मत पूछिए। एक बार ट्राई करना तो बनता है। अगर अच्छा लगे मुझे कमेंट ज़रूर करना और शेयर भी ज़रूर करना और लाइक तो आप कर ही लोगे। यहाँ पर हमारा patato बम बनकर बिल्कुल रेडी है आपके मुंह में ब्लास्ट होने के लिए हैप्पी इमोजी के साथ। थोड़ा सा और सीजनिंग कर लेते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला डाल रही हूँ, आप चाहे तो पेरी पेरी मसाला भी डाल सकते हो। अब इसे गर्मा गर्म सर्व करिए। मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching.